नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Success Point एजुकेशन पर। और फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 22 जून की करंट अफेयर, यानी कि 22 जून की करंट अफेयर्स। तो चलिए फ्रेंड्स जल्दी से देखते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और क्या रहने वाली है आज उनकी डिटेल्स। तो चलिए फ्रेंड्स जल्दी से शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन के साथ। निम्नलिखित में से किन संस्था के शोधकर्ताओं ने एक हर्बल जलसेक तकनीक विकसित करी है? Researchers at which of the following institutes have developed a herbal infusion technology. तो फ्रेंड राइट आंसर है आईआईटी मंडी। तो फ्रेंड जैसे कि आप इमेज में देख सकते हैं कि Indian Institute of Technology Mandi ने क्या किया है, इन्फ्यूजन टेक्नोलॉजी विकसित करी है हमारे इंडिया के किसानों के लिए, यानी कि फार्मर्स के लिए। और ये क्यों? ताकि उनकी इनकम का एक परमानेंट सोर्स बन सके, है ना। इनकम का एक परमानेंट सोर्स बनाने के लिए आईआईटी मंडी ने क्या किया है, इन्फ्यूज़न टेक्नोलॉजी विकसित करी है फ्रेंड्स, है ना। ये सब आपको याद रखना है। अब बात करते हैं इसकी ट्रिक की। देखिए फ्रेंड्स, जैसे कि क्या है तकनीक का नाम, तकनीक का नाम है हर्बल इन्फ्यूज़न टेक्नोलॉजी, है ना। तो जो विकसित करी है तो हर्बल है, हर्बल से क्या पता चलता है, हरा भरा। हमारे, हमारे जो देश है, हमारे देश को हरा भरा कौन रखता है, इंडिया का किसान, यानी कि किसान ही हमारे देश को हरा भरा रखते हैं। और मंडी, जो मंडी में सबसे ज़्यादा क्या आती है, सब्जियां आती हैं, मंडी में सबसे ज़्यादा सब्जी आती है। और सब्जी कौन लाता है, वहाँ पे भी किसान लाता है। तो याद रखना है कि आईआईटी मंडी और वो तकनीक का क्या नाम है, हर्बल इन्फ्यूज़न टेक्नोलॉजी। तो ऐसे आप इस क्वेश्चन को याद रखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स बात करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर टू की। विश्व सिकल सेल दिवस हर साल कब मनाया जाता है? When is the world sickle cell day celebrated every year? तो फ्रेंड राइट आंसर है मेरा 19 जून। तो जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं कि हर साल 19 जून को वर्ल्ड सिकल सेल दिवस मनाया जाता है। और फ्रेंड्स ये क्यों मनाया जाता है? सिकल सेल विकारों के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए, है ना। सिकल सेल क्या करता है, सबसे बड़ी बात है कि जो सिकल सेल है वो करते क्या हैं, वो हमारी लाल रक्त कोशिकाओं को प्रभावित करते हैं। लाल रक्त कोशिकाओं को प्रभावित करता है सिकल सेल। तो सिकल सेल के बारे में जागरूकता, सिकल सेल के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 19 जून को सिकल सेल दिवस मनाया जाता है फ्रेंड्स, है ना। ये सब आपको याद रखना है। और सिकल सेल दिवस संयुक्त राष्ट्र द्वारा 2008 से मनाता जा रहा है, यानी कि 2008 से मनाना स्टार्ट हुआ था संयुक्त राष्ट्र द्वारा, और ये मनाता मनाता आ रहा है अब तक, और ये हर साल 19 जून को मनाया जाता है। ये सब आपको याद रखना है। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड की हम बात करते हैं। निम्नलिखित में से किसने खाद्य सुरक्षा और पोषण पर द इम्पैक्ट कोविड नाइन्टीन नामक रिपोर्ट जारी करी है? Who among the following release the report title the impact of COVID nineteen on food security and nutrition? तो फ्रेंड राइट आंसर है मेरा F A O. F A O ने क्या किया है, एक रिपोर्ट जारी करी है जिसका नाम है the impact of COVID nineteen on food security and nutrition. तो चलिए फ्रेंड्स अब बात करते हैं एफ ए ओ की। सबसे पहले बात करते हैं एफ ए ओ की फुल फॉर्म क्या है। तो एफ ए ओ की फुल फॉर्म है, आप लिख लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि कभी-कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। Food and agriculture Organisation, Food and Agriculture Organisation, जो कि है मेरी एफ ए ओ की फुल फॉर्म। और इसने एक रिपोर्ट जारी करी है the impact of COVID nineteen, एक रिपोर्ट जारी करी है। ये सब आपको याद रखना है, इसलिए ये न्यूज़ में आया है। अब बात करते हैं एफ ए ओ की स्थापना की, यानी कि एफ ए ओ का फाउंडेड कब हुआ था, एफ ए ओ की स्थापना कब हुई थी। तो एफ ए ओ की स्थापना हुई थी सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस, है ना, सोलह अक्टूबर नाइनटीन फोर्टी फाइव में एफ ए ओ की स्थापना हुई थी। अगर मैं बात करूँ मुख्यालय की, यानी कि हेड क्वार्टर की, तो एफ ए ओ का हेड क्वार्टर कहाँ है? एफ ए ओ का हेड क्वार्टर है मेरा रोम, इटली में। तो ये सब भी फ्रेंड्स आपको याद रखना है, ये सब आपको डिटेल याद रखनी है। तो बात क्या कर रहे थे हम कि एफ ए ओ ने एक रिपोर्ट जारी करी है जिसका नाम है the impact of COVID nineteen on food security and nutrition. और एफ ए ओ की फुल फॉर्म क्या है? फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। और एफ ए ओ की स्थापना कब हुई थी? सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस। और एफ ए ओ का हेडक्वार्टर कहाँ है? रोम, इटली में है। तो ये सब फ्रेंड जानकारी आपको याद रखनी है। आशा करता हूँ आपको क्वेश्चन याद रहेगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर की हम बात करते हैं। भारतीय रेलवे के मध्य रेलवे जोन ने किस रेलवे स्टेशन पर एक नया इनोवेटेड स्वचालित टिकट जांच और प्रबंधक एक्सेस मशीन ए टी एम ए स्थापित करी है? In a first Indian railway central railway zone has installed a newly innovated A T M A automatic ticket checking and managing access machine at which of the following railway station. तो फ्रेंड राइट आंसर है मेरा नागपुर रेलवे स्टेशन। तो नागपुर रेलवे स्टेशन पे क्या किया गया है, एक ये मशीन लगाई गई है। अभी तक आपने नाम सुना होगा खाली ए टी एम, लेकिन इस मशीन का नाम है ए टी एम में, है ना, यानी कि आत्मा नाम हो गया इस मशीन का, है ना, आत्मा हम इसको बोल सकते हैं। देखो, और नागपुर रेलवे स्टेशन पर यह मशीन लगाई गई है। अब ये मशीन काम क्या करेगी, सबसे पहले बड़ी बात यह है, देखो ये अपने आप ही कोविड नाइन्टीन मतलब किसी टिकट वहाँ टीटी को नहीं खड़ा किया जाए, क्योंकि उसे उसको फिर क्या हो सकता है, कोरोना वायरस। अगर वो सब सब पूरी मतलब सारे पैसेंजर से होकर गुजरेगा टीटी, तो क्या होगा, उसको कोरोना वायरस हो सकता है। तो इसलिए ये मशीन बनाई गई है जिससे ये क्या करेगी, अपने आप टिकट की जांच कर लेगी पैसेंजर्स के, है ना, अपने आप टिकट की जांच कर लेगी ए टी एम में, और अपने आप ही सारे उनके मास्क, मास्क की भी चेकिंग कर सकती है। तो ये बहुत अच्छी मशीन है जो कि नागपुर रेलवे स्टेशन में लगाई गई है, जिसका ए टी एम में इसकी फुल फॉर्म है। तो ये टिकट और मास्क अपने आप चेक कर सकती है, अब टीटी की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव की हम बात करते हैं। किस देश ने जनता से कोविड वार्न ऐप नामक एक नया स्मार्टफोन ऐप डाउनलोड करने की अपील करी है? Which country has appealed to the public to download a new smartphone app called COVID Warn app? तो फ्रेंड राइट आंसर मेरा जर्मनी। तो जर्मनी ने क्या किया है, अपने देशवासियों से कहा है कि आप सब कोविड वार्न ऐप को डाउनलोड, डाउनलोड कर लीजिए। क्यों, बात करते हैं क्यों उन्होंने ऐसा कहा है। देखो कोविड वार्न ऐप जो है वो वार्न करता है निकट संपर्क, यानी कि संपर्क में आने से वार्न करता है ना, कि वो बताता है कि आपको संपर्क में नहीं आना है, तो वो संपर्क में संपर्क को तोड़ता है ना। दो पर्सन के संपर्क को कोविड वार्न ऐप तोड़ता है, यानी कि उनको वार्न करता है अगर वो संपर्क में आते हैं, ज़्यादा पास आते हैं। तो ये इसलिए जर्मनी ने कहा है कि आप सब कोविड वार्न ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, इसलिए कोविड वार्न ऐप न्यूज़ में है। तो ये सब आपको फ्रेंड्स याद रखना है। अब बात करते हैं थोड़ी सी जर्मनी की, जब जर्मनी न्यूज़ में है ही तो अगर मैं बात करूँ जर्मनी के राजधानी की, यानी कि कैपिटल की बात करूँ, तो वहाँ की कैपिटल है मेरी बर्लिन। तो ये सब फ्रेंड्स आपको याद रखना है। अगर मैं बात करूँ करेंसी की, तो वहाँ की करेंसी है यूरो। तो फ्रेंड्स ये सब आपको याद रखना है। अगर मैं बात करूँ वहाँ के प्रेसिडेंट की, यानी कि राष्ट्रपति की, तो फ्रेंड्स वो हैं हमारे, लिख लीजिए आप ताकि आपको याद रहे, फ्रैंक वॉल्टर स्टी स्टीनमियर। तो फ्रैंक वॉल्टर स्टीनमियर जो कि हैं जर्मनी के राष्ट्रपति, ये सब आपको याद रखना है। बर्लिन वहाँ की कैपिटल है, यूरो वहाँ की करेंसी है। और इस और सबसे बड़ी न्यूज़ जो कि आज की है, जर्मनी ने क्या किया है, कोविड वार्न ऐप डाउनलोड करने के लिए कहा है अपने देशवासियों को। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स की हम बात करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2020 का विषय क्या है? What is the theme of the international yoga day 2020? देखिए फ्रेंड, जैसे कि आप देख सकते हैं कि 2020 में हर साल जो योगा दिवस होता है वो 21 जून को मनाया जाता है ना फ्रेंड, ये सब आपको याद रखना है, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हर साल 21 जून को योगा दिवस मनाया जाता है। तो 2020 में भी योगा दिवस कब मनाया गया? 21 जून को मनाया गया, जो कि हमारा कल था। तो और उसकी थीम क्या गई, यानी कि इस बार का जो विषय था 2020 का वो क्या था? देखो सिंपल सी थीम है, क्योंकि और चल भी रहा है यही कि कोरोना वायरस की वजह से इस बार जो हमें योग करना था वो करना था घर में, तो यानी कि योगा एट होम। तो थीम थी इस बार की yoga for health, yoga at home. तो इस बार की जो जो सबने योगा किया है वो आउटडोर में नहीं, इंडोर में क्या है, यानी कि सबने अपने होम में किया है। तो इसलिए थीम भी इसकी yoga for health, yoga at home बनाई गई है। तो ये सब फ्रेंड्स आपको आराम से याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन की हम बात करते हैं। ई कॉमर्स दिग्गज अमेजन और अलीबाबा समर्थित बिग बास्केट को निम्नलिखित में से किस राज्य में शराब पहुंचाने की मंजूरी मिली है? E commerce giant Amazon and Alibaba bas Alibaba backed basket have got approval to deliver a liquor in which of the following state. तो फ्रेंड राइट आंसर है मेरा पश्चिम बंगाल, यानी कि वेस्ट बंगाल में क्या करने वाला है बिग, बिग बास्केट, शराब की बिक्री, मतलब शराब की डिलीवरी करने वाला है, है ना। अब बात करते हैं देखो बिग, बिग बास्केट की। देखो अमेजन, अब ये हुआ क्या है, कंपनी है अमेजन और अलीबाबा, है ना, ये बेचेंगे तो कम, ये अमेजन और अलीबाबा, लेकिन डिलीवरी कौन करेगा? डिलीवरी करेगा बिग बास्केट, है ना। और बिग बास्केट ये डिलीवरी करने वाला पहला, पहली ऐसी कंपनी है जो पश्चिम बंगाल में शराब की डिलीवरी करेगी, है ना फ्रेंड। ये सब आपको याद रखना है, इसलिए न्यूज़ में आई है। और जैसे कि आप इमेज में देख सकते हैं, ये है पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी, ये सब आपको याद रखना है। तो पश्चिम बंगाल की जो मुख्यमंत्री हैं हमारी ममता बनर्जी हैं, और बिग बास्केट क्या करेगी, पश्चिम बंगाल में शराब की डिलीवरी करने वाली है ना, ये सब आपको याद रखना है। अगर मैं बात करूं पश्चिम बंगाल के राज्यपाल की, यानी कि गवर्नर की, तो कौन है वहाँ के गवर्नर, आइए देखते हैं। तो वहाँ के गवर्नर है जगदीप धनखड़। तो जब जगदीप धनखड़ जो है वहाँ के हमारे गवर्नर हैं, यानी कि राज्यपाल है। अब बात करते हैं नेशनल पार्क की, है ना फ्रेंड्स। पश्चिम बंगाल के नेशनल पार्क जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपको देखने को मिलेंगे, तो वहाँ मिलेगा आपको बक्सा टाइगर रिजर्व। तो बक्सा टाइगर, टाइगर रिजर्व आपको मिलता है देखने को पश्चिम बंगाल में। और एक और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सुंदरवन, सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान भी आपको कहाँ पश्चिम बंगाल में मिलता है, जो कि भारत का सबसे बड़ा मतलब दुनिया का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। ये सब आपको फ्रेंड्स याद रखना है। और वहाँ के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी। और क्या हुआ है पश्चिम बंगाल में बिग बास्केट क्या करेगी, शराब की डिलीवरी करेगी, है ना, जो कि वो मतलब किसकी डिलीवरी कंपनी है, अमेजन और अलीबाबा की। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट की हम बात करते हैं। भारत में राष्ट्रीय वाचन दिवस कब मनाया जाता है? When is national reading day observe in India. तो फ्रेंड भारत का है ये नेशनल है, तो इसके 19 जून को ये मनाया जाता है। तो हर साल 19 जून को नेशनल रीडिंग डे मनाया जाता है। ये सब फ्रेंड्स आपको याद रखना है। ये है हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, ये सब भी आपको याद रखना है। तो हर साल उन्नीस जून को नेशनल रीडिंग डे मनाया जाता है। तो आगे बढ़ते हैं, अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं। देखिए हाँ, बात करते हैं कि नेशनल रीडिंग डे जो है वो किस लिए मनाया जाता है। ये मनाया जाता है आपके पीएन, यानी कि क्या है, पुस्तकालय आंदोलन के पिता। तो पुस्तकालय, देखो आप लिख लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए कि पुस्तकालय आंदोलन के जो पिता थे वो थे पीएन पिनिस्टर। पीएन पिनिस्टर के सम्मान में हर साल ये 19 जून को मनाया जाता है, क्या, नेशनल रीडिंग डे, है ना। तो ये, और ये कौन थे, पीएन पिनिस्टर, ये थे पुस्तकालय आंदोलन के पिता। तो ये सब आपको फ्रेंड्स याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन की हम बात करते हैं। जून 2020 में जारी फोर्ब्स रियल टाइम बिलियनर सूची में मुकेश अंबानी की रैंक क्या है? What is the rank of Mukesh Ambani in the Forbes real time billionaires list release in June 2020? तो फ्रेंड राइट आंसर है नाइन। तो जो बिलियनर्स की लिस्ट है फोर्ब्स की इस 2020 की, उसमें जो मुकेश अंबानी की जो रैंक है फ्रेंड्स वो है नाइन नंबर, यानी कि टॉप टेन में ये हैं और इनका स्थान है नौ। तो ये सब आपको याद रखना है, जो कि बहुत अच्छी खबर है। अब बात करते हैं कि फर्स्ट पे कौन है। देखो अगर कोई भी रैंक वाला आए तो आपको फर्स्ट और इंडिया की रैंक जरूर पता होनी चाहिए। तो इंडिया के जो है मुकेश अंबानी है, जो कि नाइन नंबर में है, और फर्स्ट पे कौन है, वो है आपके जेफ बेजोस। तो फर्स्ट पे जो है हमारे जेफ बेजोस हैं, ये सब भी आपको याद रखना है। और इनकी कंपनी का नाम है अमेजॉन, है ना। तो अमेजन के जो सीईओ जेफ बेजोस हैं, जो वो कि फर्स्ट नंबर पर हैं फोर्ब्स बिलियनियर्स में, और मुकेश अंबानी है नाइन पर। तो ये सब फ्रेंड्स आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन टेन की हम बात करते हैं। हाल ही में केन्या ने यूएनएससी में अफ्रीकी सीट जीती है, किस देश को हराया है? Recently Kenya has won African seat in UNSC by defeating which country. तो फ्रेंड केन्या ने यूएनएससी में अफ्रीकी सीट जीती है और इसने क्या करा है, डीजी बोटी को हराया है ना। तो डीजी बोटी को इसने हराया है। देखिए जैसे कि आप इमेज में देख सकते हैं कि अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के जो दो देश है, एक केन्या और एक डीजी बोटी। तो केन्या ने क्या किया है, वहाँ पे अफ्रीकी सीट जीत ली है में और जिबूती को हराया। अब बात करते हैं यूएनएससी की। देखिए अगर फुल फॉर्म में बात करूँ यूएनएससी की, तो यूएनएससी की फुल फॉर्म है United United Nation United Nation Security Council. तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल जो कि है यूएनएससी की फुल फॉर्म। अब बात करते हैं इसकी स्थापना की, है ना, यानी कि यूएनएससी की स्थापना कब हुई थी। चलिए देखिए फ्रेंड बात करते हैं, अगर तो 24 अक्टूबर 24 अक्टूबर 1945 को यूएनएससी की स्थापना हुई थी, यानी कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की स्थापना 24 अक्टूबर को हुई थी। और अगर मैं बात करूं हेडक्वार्टर की, यानी कि इसका इसके मुख्यालय की अगर मैं बात करूं तो वह है मेरा न्यूयॉर्क में। तो ये सब फ्रेंड्स आपको जानकारी नोट डाउन कर लेनी है, क्योंकि एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है। एग्जाम को हार्ड बनाने के लिए ज़्यादातर ये जानकारी वो पूछ लेता है, क्योंकि करंट अफेयर तो ऑब्वियसली सब याद करते हैं। और ये भी याद रखना है कि यूएनएससी में जो अफ्रीकी सीट जीती है वो जीती है केन्या ने और हराया है जिबूती को। तो फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11 की हम बात करते हैं। किसने लीजेंड ऑफ सुहेल देव द शीर्षक नामक पुस्तक लिखी है, भारत को बचाने वाला जो राजा था। Who has written a book titled Legend of Suheldev, the King Who Saved India? तो फ्रेंड राइट आंसर है मेरा अमीश त्रिपाठी। देखिए फ्रेंड जैसे कि आप इमेज में देख सकते हैं, ये है हमारे अमीश त्रिपाठी जिन्होंने एक बुक लिखी है सुहेल देव, ये अमीश त्रिपाठी जी ने लिखी है, है ना। और ये जो सुहेल देव था एक किंग था जिसने भारत को बचाया था, इन्होंने ऐसा इस बुक में लिखा है और एक कहानी लिखी है। तो आग, तो ये आपको याद रखना है कि अमीश त्रिपाठी ने लिखी है सुहेल देव। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12 की हम बात करते हैं। कोविड नाइन्टीन की स्क्रीनिंग के लिए अल्ट्रासाउंड को किसने विकसित किया है? Who has developed an ultrasound for screening of COVID nineteen? तो कोविड नाइन्टीन मरीजों की स्क्रीनिंग के लिए अल्ट्रासाउंड से कौन स्क्रीनिंग करने वाला है? इसका आंसर है आईआईटी पलक्कड़। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इमेज में लिखा है only Indian Institute of Technology Palakkad. तो आईआईटी पलक्कड़ ने क्या किया है, एक अल्ट्रासाउंड तकनीक विकसित करी है जो कि कोविड नाइन्टीन मरीजों की स्क्रीनिंग करेगा। देखो अब क्या है, अब इसकी ट्रिक देखते हैं कि क्वेश्चन को आप कैसे याद रखेंगे कि अल्ट्रासाउंड जो स्क्रीनिंग है वो किस कैसे इन्होंने विकसित करी है। देखो इसकी ट्रिक है कि पलक अल्ट्रासाउंड जो होती हैं हमारी रेज होती है, अल्ट्रासाउंड जो रेज होती है वो कैसे चलती है, बहुत ज़्यादा तेज स्पीड से चलती है, यानी कि पलक झपकते ही वो इधर से उधर हो जाती है। तो इसलिए अल्ट्रासाउंड जो रेज है वो बहुत तेज चलती है, पलक झपकते ही इधर से उधर हो जाती है। तो याद रखना है आईआईटी पलक्कड़। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13 की हम बात करते हैं। हाल ही में भारत ने किस देश से 12 सुखोई विमान खरीदने का फैसला किया है? Recently India has decided to buy a 12 Sukhoi aircraft from which country? तो फ्रेंड राइट आंसर है रशिया। तो रशिया से क्या किया है इंडिया ने, 12 सुखोई विमान खरीदेगा जो कि काम आएंगे हमारे युद्ध के टाइम पे, जो कि अच्छी बात है कह सकते हैं। तो चलिए ये, ये आपको याद रखना है। बात करते हैं रशिया की। रशिया की अगर मैं बात करूं राष्ट्रपति तो है वो है व्लादिमीर पुतिन। तो व्लादिमीर पुतिन जो है वहाँ के राष्ट्रपति हैं रशिया के, और रशिया की जो कैपिटल है वो है मॉस्को। तो ये सब भी आपको याद रखना है। और अगर रशिया की करेंसी की बात करूँ तो वो है रूबल। तो ये सब भी आपको याद रखना है। राष्ट्रपति व्लादिमीर और उनकी जो राजधानी है वो है मॉस्को और करेंसी है रूबल। तो ये सब भी आपको याद रखना है। और 12 सुखोई विमान जो खरीदेगा रशिया से खरीदेगा कौन, इंडिया। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14 की हम बात करते हैं, जो कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। किस देश ने चीन देश में निर्यात पर शून्य शुल्क प्राप्त हुआ है? Which country has received zero tariff on export to China. तो फ्रेंड राइट आंसर है बांग्लादेश। देखिए फ्रेंड जैसे कि आप इमेज में देख सकते हैं एक समझौता हुआ है। ये है चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग और ये है बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना, है ना फ्रेंड। तो अब इनके बीच एक टाई अप हुआ है। चीन ऐसा क्यों करता है और कैसा टाई अप हुआ है कि अगर वो बांग्लादेश एक्सपोर्ट करता है चाइना को कोई भी चीज़ तो उस, उस पर कोई टैरिफ मतलब कोई भी शुल्क नहीं लगेगा, शून्य शुल्क लगेगा। ऐसे चीन ने उसको छूट दी है। तो ऐसा चीन क्यों करता है? चीन बहुत ही बेकार गंदा देश है। वो क्या करता है, अपने आसपास की कंट्री को, जो भी उसके आसपास की कंट्री हो को क्या करता है, उनकी सहायता करता है, थोड़ी थोड़ी हेल्प करता है और फिर उनसे बहुत ज़्यादा अपने लिए लाभ उठाता है, है ना। ऐसे ही बांग्लादेश जो, और ये क्या है सबसे बड़ी बात क्या है, अब ये जो इंडिया के जो सारी आसपास की कंट्री है उनको भी ऐसे ही लालच दे रहा है। तो ऐसे इसने क्या किया है, बांग्लादेश को लालच दिया है, जीरो टैरिफ पर एक्स, है ना, एक्सपोर्ट पर जीरो टैरिफ कर दिया है बांग्लादेश को, ताकि बांग्लादेश थोड़ा चाइना की तरफ हो जाए। तो अब ये चीन की सारी साजिश होती है। तो ये कोई नहीं, ये क्वेश्चन है आपको याद रखना है। तो जीरो टैरिफ जो करा है वो बांग्लादेश को करा है ना। तो चलिए फ्रेंड्स आगे, ये थी आज की हमारी 22 जून की करंट अफेयर। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड। तब तक के लिए मिलते हैं कल 22th June की करंट अफेयर के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, खुश रहिए, अपना ध्यान रखिए। बाय बाय, नमस्ते, टाटा, थैंक यू।